आप सभी को मेरे चैनल में स्वागत है। तो ये मेरा पहला वीडियो है हिंदी में। हालांकि पहले भी इस चैनल में हिंदी वीडियोस डाले गए थे, तो वो मेरे भैया ने डाले थे और मेरी हिंदी थोड़ी वीक है, तो इसलिए मैं कभी भी हिंदी में वीडियोस नहीं बनाया। तो ये मेरा पहला वीडियो है। तो इस चैनल में क्या है कि आप लोगों को बहुत सारे टाइप के डिज़ाइंस वगैरह, फिर interfaces related, animations related websites, फिर लैंडिंग पेजेस, ई कॉमर्स के, फिर आपको डिफरेंट कार्ड्स वगैरह के डिज़ाइंस, डैशबोर्ड्स के लेआउट अभी तक तो आए नहीं हैं। इन फ्यूचर मैं सोच रहा हूँ कि एक आध मतलब ऐसे ऐसे डिज़ाइंस बनाऊँ जिसमें मैं एक पूरा डैशबोर्ड कवर करूँ। आज हम लोग ये बनाने वाला है। तो हालांकि हमने बहुत सारे डिज़ाइंस बनाए हैं, लेकिन कभी-कभी क्या होता है ना कि अगर आपको डैशबोर्ड बनाना है या फिर मान लीजिए कुछ ऐसा ऐसा एक साइट बनाना है जिसमें एक साइड बार है, और तो साइड बार बनाने के लिए क्या है कि उस उसमें अगर आप ऐसा है कि अगर आप कोई कंपोनेंट्स भी कहीं से उठा के लाते हो तो फिर भी वो एग्जैक्टली वैसे काम नहीं करता जैसे आप चाहते हो। तो अगर आप बूटस्ट्रैप का भी देखोगे तो उनके वहाँ क्या है कि सिर्फ आपको जो इंटरफेस है वही मिलेगा, काम कैसे करता है, टॉगल कैसे करोगे आप, वो सब उधर अच्छे से नहीं दिया हुआ। तो बहुत सारे टाइम क्या होता है कि अगर आपको कुछ कस्टमाइज़ भी करना है, खुद से भी कुछ अलग थोड़ा यूनिक बनाना है, तो आप बना नहीं पाते हो। तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कैसे एक एकदम क्रिएटिव और मॉडर्न एक साइड बार कैसे बना सकते हैं। तो ये तो ये मैंने बनाया है। तो इसमें क्या है कि इसमें तो पहले आप देखोगे कि इसका जो टॉगल वाला सिस्टम है, तो ये साइड में ये आइकॉन है, तो इसमें आप अगर क्लिक करोगे तो ये खुल जाता है, फिर क्लिक करोगे तो बंद हो जाता है। और इसके अंदर एक सर्च बार भी है, तो इस पर आप कुछ टाइप कर सकते हो। हालांकि अभी ये काम नहीं कर रहा है, तो अगर आप इस कंपोनेंट को कहीं और यूज़ कर रहे हो तो उसमें आप ये फंक्शनैलिटी डाल सकते हो। उसके बाद फिर अलग-अलग नेविगेशंस है, जैसे डैशबोर्ड हो गया, message, analytics, order, wish list, wallet और सेटिंग्स। और अभी कुछ अगर आप एक्स्ट्रा ऐड करना चाहते हो तो ऐड कर सकते हो। मैंने कुछ ऐसे ही रैंडम सा डाल दिया इधर। और उसके बाद आप देखोगे कि इसके ऊपर में सबसे ऊपर आप देखोगे कि लोगो है, जो कि आपका जो साइट रहेगा उसका लोगो हो सकता है कंपनी का। उसके बाद मैंने एक हेडिंग डाला हुआ है और उसके ठीक नीचे मैंने एक और डेजिग्नेशन सिंपल एक डेवलपर का लिख के रखा है। तो इसमें आप कुछ भी डाल सकते हो, एक टैगलाइन आप छोटा सा डाल सकते हो दो तीन वर्ड का। और एकदम नीचे आप देखो कि इसमें एक, एक टॉगल एक और बटन है। तो ये क्या कर रहा है कि ये जो आप मान लो कि आपका जो साइट है इसमें आप अलग-अलग थीम रखना चाहते हो, तो अगर आपका साइड बार है तो उसी में आप इंक्लूड कर सकते हो ये डार्क मोड और लाइट मोड का थीम। तो अभी तो हालांकि ये लाइट मोड में है, तो ये बता रहा है कि अगर डार्क मोड में जाना है तो इसको आपको अगर आप क्लिक करते हो इधर तो ये ऑटोमेटिक ऐसा स्विच हो जाता है। और मैंने अच्छा सा ट्रांजिशन लगा इसमें रखा है, तो आप देखो कि जब ये स्विच होता है तो एक हल्का सा एक ईज इफेक्ट भी होता है, जो मैंने सिंपल ट्रांजिशन ईज से लगा के रखा है CSS में। ठीक है, ऐसे आप डार्क मोड में, आप डार्क मोड से लाइट मोड पे आ सकते हो और लाइट से डार्क में जा सकते हो। तो आज हम लोग यही बनाने वाले हैं। इसका Source Code नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आप इस चैनल में नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना, और जो भी अच्छा लगे इस वीडियो के बारे में आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि क्या था इस वीडियो में जो आपको सीखने को मिला। और अगर मैंने कहीं गलती कुछ करा होगा, आपको लगा है कि ये कुछ गलत है, इसको और अच्छी तरह से कर सकते हैं, तो आप कमेंट में बता सकते हो। कुछ भी डाउट वगैरह है, क्वेरी है कुछ, आप पूछ सकते हो कमेंट में। तो क्या होता है कि कमेंट सेक्शन में अगर आप कमेंट करते हो तो एक तो क्या होता है कि यूट्यूब थोड़ा वीडियोस को थोड़ा ज़्यादा पुश करता है कुछ नए व्यूअर्स की तरफ, तो उनको लगता है कि ये वीडियो थोड़ा एंगेजिंग है तो इसको पुश करता है। तो मैं होप कर रहा हूँ कि आप सभी के सपोर्ट से ये चैनल अब पहले से ज़्यादा ग्रो करेगा, क्योंकि मैंने अभी हिंदी में भी करना स्टार्ट कर दिया है। तो आप, आप में से बहुत लोग बोल रहे थे मुझे कि हिंदी में करने के लिए, तो हाँ अभी स्टार्ट कर दिया है। विदाउट एनी डिले अभी स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं HTML, CSS और javascript में। तो मैं अभी अपने फोल्डर में हूँ। इसमें मैंने index dot H T M L file, style dot C S S और स्क्रिप्ट डॉट javascript की जे एस की फ़ाइल बना के रखी हुई है। और इसमें मैंने अपना चैनल का लोगो रख दिया इधर। जो index dot H T M L file है इसमें बस मैंने बस बॉयलर प्लेट ऐड कर दिया, जो एक्सक्लेमेशन फिर एंटर करने से आपको वी एस कोड में वो आपको प्रोवाइड कर देता है। और फिर जो CSS का फाइल है और जो javascript का है, इन दोनों को मैंने लिंक कर दिया है। और सबसे ऊपर में मैंने क्या किया कि हम लोग जो आइकॉन्स है वो बॉक्स आइकॉन्स यूज़ करने वाले हैं। तो मैंने उनके वेबसाइट से, अगर आप जाते हो इधर, अगर आप मारते हो इधर बॉक्स आइकॉन्स, इनके वेबसाइट पे अगर आप जाते हो तो यहाँ आपको मिलेगा ये यूसेज का लिंक, इसमें आपको क्लिक करना है। और यहाँ आप देखोगे कि नीचे यहाँ आपको मिलेगा ये लिंक, तो इसको आपको कॉपी करना है और इसको आपको इधर पेस्ट कर देना है।
अच्छा, और मैंने इसका टाइटल साइड बार रखा है क्योंकि साइड बार बनाने वाला है। अच्छा, अभी क्या करते हैं कि जो बॉडी है हमारा, इस बॉडी को सबसे पहले एक क्लास देते हैं लाइट का। तो लाइट इसलिए क्योंकि हम लोग इसमें क्या करने वाले हैं कि दो थीम रखने वाले हैं, एक डार्क थीम और एक लाइट थीम, जो कि हम लोग डायरेक्ट कंट्रोल करेंगे ये बॉडी से। उसके बाद इसके अंदर हम लोग एक मेन टैग डालेंगे जो एंटायर वेबसाइट को कवर करता हो, और इसके अंदर हम लोग स्टार्ट करेंगे जो हमारा साइड बार है। तो साइड बार के लिए मैंने ये नैव टैग का यूज़ किया है, उसमें मैंने क्लास साइड बार डाल दिया। उसके बाद इनिशियली हम लोग ये चाहते हैं कि जब भी पेज लोड हो, हम ये चाहते हैं कि जो साइड बार है वो बंद रहे, और हम लोग अगर क्लिक करते हैं तब वो खुल के हमें दिखे कि क्या है क्या नहीं है। तो इसलिए मैंने इधर डाल दिया साइड बार क्लोज्ड। उसके बाद इसके अंदर हम लोग डालेंगे जो टॉगल बटन है, ये वाला, इसको बनाएंगे सबसे पहले। इसका नाम मैंने साइड बार टॉगल रखा है। उसके अंदर मैं ये जो बॉक्स आइकॉन का जो आइकॉन है वो मैंने डाल दिया इसके अंदर। उसके बाद मैं स्टार्ट करूँगा आपका ये जो साइड बार है उसका जो हेडिंग है ये, इसके अंदर मैं अपना लोगो लगाऊंगा एक लोगो डिफ के अंदर। उसके बाद जो टेक्स्ट वगैरह है उसके लिए मैं हेडिंग टाइटल का यूज़ करूँगा। इसके अंदर एच टू के अंदर मैं अपना चैनल का नाम और स्पैन के अंदर ये डेवलपर ऐड कर दूंगा। उसके बाद मैं स्टार्ट करूँगा मेनू से। तो मेनू के अंदर सबसे पहले क्या होगा कि एक, एक कॉमन क्लास होगा जो हम लोग सारे मेनू आइटम्स के लिए यूज़ करेंगे, उसका नाम होगा मेन्यू आइटम। और जो सबसे पहला वाला है उसमें हम लोग एक यूनिक क्लास भी डाल देंगे, इसका नाम होगा मेन्यू सर्च। ये इसीलिए है ताकि इसको हम लोग थोड़ा एक्स्ट्रा स्टाइल कर सके। देखोगे तो, तो ये सब जो है ये थोड़ा अलग है और ये सर्च बार का स्टाइलिंग थोड़ा अलग है, तो इसीलिए डायरेक्ट सर्च बार को टारगेट करने के लिए हम लोग इधर ये मेन्यू सर्च ऐड कर देंगे। इसके अंदर हमारा होगा मेन्यू आइकॉन जो सर्च का है, उसके बाद एक इनपुट टाइप सर्च और जिसके अंदर हम लोग प्लेस होल्डर इस सर्च का लिख देंगे। उसके बाद बाकी जितने भी हैं उनके लिए हम एंकर टैग लगाएंगे, उसके अंदर सेम मेन्यू आइटम, फिर मेन्यू आइकॉन और फिर जो रिस्पेक्टिव आइकॉन है वो डाल देंगे। उसके बाद स्पैन के अंदर पेज को रेफ़र करता हो उसका नाम लिख देंगे। अब इसमें क्या है कि जो सबसे पहला वाला है वो है डैशबोर्ड, तो हमने डैशबोर्ड लिख दिया। अब देखते हैं कैसा दिख रहा है ये, तो कुछ इस तरह सा दिख रहा है। बाकी जितने भी हैं सबको मैं एक बार पेस्ट कर देता हूँ, सेव करते हैं तो ये, तो आप देख सकते हो हमारा इधर आ गया है डैशबोर्ड, फिर मैसेज, फिर ये analytics, order, wish list, wallet और सेटिंग्स।
उसके बाद इसके ठीक नीचे हम लोग एक मेन्यू आइटम लगाएंगे फिर से, और ये वाला मेन्यू आइटम होगा ये dark mode, ये जो टॉगलर है इसको कवर करने के लिए। तो इस मेन्यू आइटम में हम लोग लगाएंगे एम टी ऑटो। तो ये जो क्लास है ये आपको बूटस्ट्रैप में भी मिलेगा, हालांकि हम लोग इधर बूटस्ट्रैप यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो ये जो एम टी ऑटो है ये हम लोग CSS में एक यूटिलिटी क्लास के हिसाब से छोटा सा बनाएंगे। तो इसमें हम लोग क्या लिखेंगे कि मार्जिन टॉप ऑटो हो जाए, ताकि जो हमारा कंटेंट है वो एकदम नीचे आ जाए। तो अगर आपको ऐसा है कि ये एक साथ दो तीन कंटेंट को आप एकदम नीचे शिफ्ट करना चाहते हो तो ये आप उस पर लगा दो जिससे आप स्टार्ट करना चाहते हो। तो अगर ऐसा है कि अगर इसको मैं एक बारी इंस्पेक्ट करके दिखाता हूँ आपको, तो जैसे इसके ऊपर ये एम टी ऑटो लगा हुआ है, तो अगर मैं यहाँ से ये एम टी ऑटो हटा देता हूँ, आप देखो ये एकदम ऊपर शिफ्ट हो गया। और मान लीजिए कि ऐसा है कि इसको मुझे कहीं और लगाना है, जैसे यहाँ लगाना है, तो यहाँ मैं क्लास लगा के पेस्ट कर सकता हूँ। तो मैं जिसमें ये लगाऊंगा उससे क्या हो जाएगा, वो गैप क्रिएट हो जाएगा और पूरा सेक्शन नीचे आ जाएगा, कुछ इस तरह सा। तो ये क्लास मैं बना के रखा हूँ, तो आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हो। इसके बाद इसके अंदर हम लोग बनाएंगे स्विच, और स्विच को देंगे क्लास डार्क। और ये ऐसा क्लास है कि जब हम लोग टॉगल कर रहे होंगे तो ये चेंज होता जाएगा। तो अगर डार्क है क्लिक करेंगे तो फिर लाइट बन जाएगा, और लाइट रहेगा क्लिक करेंगे तो फिर से ये डार्क बन जाएगा। इसके अंदर रहेगा मोड, और इस मोड के अंदर हम एक मून का आइकॉन बॉक्स आइकॉन से लगा देंगे, तो कुछ इस तरह सा दिखेगा। इसके बाद स्पैन के अंदर हम लिख देंगे dark mode, और हमारा HTML कंप्लीट हो चुका है। अब इसको CSS और javascript ऐड करना है। तो CSS में मैं फ़ॉन्ट के लिए मैं अपना फेवरेट वही पॉपिंस वाला फ़ॉन्ट यूज़ कर रहा हूँ, और, और मैंने डिफ़ॉल्ट मार्जिन ऑन पैडिंग भी मैंने रिमूव कर दिया है, और बॉक्स साइजिंग को मैंने बॉर्डर बॉक्स कर दिया है। अभी क्या करना है कि जो बॉडी है इसको सबसे पहले हमको देना है हाइट 100 व्यू पोर्ट हाइट, ताकि पूरा कवर करे, और विड्थ देना है 100%। उसके बाद फॉन्ट फैमिली हमको पॉपिंस रखना है, तो वो हमने ऐड कर दिया इधर पॉपिंस। और अगर इनकेस अगर ये पॉपिंस नहीं लेता तो ये लेगा सैन सरफ।
और बॉडी में हमने एक ट्रांजिशन लगा दिया 0.3 सेकेंड्स ईज़ का, ताकि हम लोग जब लाइट से डार्क थीम में जा रहे होंगे तो एक ईज़ एक इफ़ेक्ट आए, ताकि ट्रांजिशन हमें स्मूथली दिखे और वो एकदम जल्दी से फटाक से ना हो। उसके बाद जो मेन है इसको टारगेट करेंगे, इसको देंगे विड्थ और हाइट हंड्रेड परसेंट, जो बॉडी का है वो ये वो पूरा कवर कर लेना चाहिए इसको। इसके बाद इसके अंदर देंगे हम लोग पोजीशन रिलेटिव, इसीलिए क्योंकि ये जो साइड बार रहेगा इसको हम लोग पोजीशन एब्सोल्यूट भी आप कर सकते हो। अभी तो क्या करेंगे, इसको हम लोग फिक्स्ड कर देंगे। उसके बाद क्या है कि ये जो एंकर टैग है इसका कलर जो है हमने इनहेरिट डाल दिया, इसीलिए ताकि जो इसका पेरेंट का कलर रहेगा ये वही कलर चूज़ करेगा। और जो टेक्स्ट डेकोरेशन है उसको हमने रिमूव कर दिया है। उसके बाद हम साइड बार को टारगेट करेंगे, इसका एक विड्थ देंगे 250 पिक्सल और हाइट देंगे 100% और एक बॉर्डर राइट देंगे 1 पिक्सल और ये कलर का। इसका एक पैडिंग भी देंगे, ऊपर नीचे लेफ्ट राइट हर तरफ से इसका 10 पिक्सल का एक आएगा पैडिंग। और इसके अंदर भी हम लोग पोजीशन ये रिलेटिव का लगाएंगे। ये इसीलिए है रिलेटिव, आप अगर देखोगे इसमें ये जो आइकॉन है इसको हम लोग एब्सोल्युटली पोजीशन करेंगे, तो इसलिए क्या होगा कि जो मेन पेरेंट डिव है उसको हम लोग ये दे देंगे। उसके बाद हम ऐड करेंगे ट्रांजिशन, ताकि क्या होगा कि अगर आप देखोगे इसमें जैसे इसका हाइट इंक्रीज हो जाता है फिर डिक्रीज हो जाता है, तो ये ट्रांजिशन के लिए हम लोग ये ट्रांजिशन ऐड कर देंगे ताकि जो इफ़ेक्ट है छोटे से बड़ा वाला वो स्मूथली हो। उसके बाद हम साइड बार का जो पोजीशन है इसको फिक्स्ड कर देंगे और टॉप से ज़ीरो और लेफ्ट से ज़ीरो इसका स्पेसिफिक पोजीशन हम लोग फिक्स कर देंगे। उसके बाद जो हेडिंग होगा उसको हम लोग डिस्प्ले फ्लेक्स और फिर अलाइन आइटम सेंटर करके एक गैप दे देंगे बीच में ऑफ थर्टी पिक्सल्स। सेव करते हैं, कुछ इस तरह से दिखेगा। और मार्जिन बॉटम दे देंगे ट्वेंटी पिक्सल्स का और ऊपर नीचे और लेफ्ट एंड राइट का पैडिंग दे देंगे, ऊपर नीचे टेन पिक्सल्स और लेफ्ट एंड राइट का फाइव पिक्सल्स। सेव करते हैं। हालांकि ये इमेज बहुत बड़ा है अभी, इसको हम लोग छोटा करेंगे तब ये थोड़ा और अच्छा दिखेगा। जो हेडिंग टाइटल है उसका टेक्स्ट को हम लोग एकदम सेंटर में ला देंगे। एच टू है, इसका फॉन्ट साइज़ थोड़ा बड़ा कर देंगे।
हाँ, थोड़ा छोटा हो गया। और ये जो डेजिग्नेशन है इसका थोड़ा छोटा कर देंगे और इसमें थोड़ा ये 0.7 का हम लोग थोड़ा ओपेसिटी ऐड कर देंगे। अभी जो इमेज है हमारा, इसका एक विड्थ दे देंगे 45 पिक्सल का विड्थ और 45 पिक्सल का हाइट। ऑब्जेक्ट फिट कंटेन कर देंगे ताकि इमेज का जो एंटायर इमेज है वो अंदर फिट हो जाए। और बॉर्डर रेडियस हम लोग 50% दे देंगे। ये इसीलिए है क्योंकि अभी जो नॉर्मली जो एक कोई भी डिफ का स्ट्रक्चर होता है वो रेक्टेंगुलर शेप या स्क्वायर अब जो भी बोलो वैसा रहता है। तो अभी क्या है कि हमारा ये हाइट विड्थ सेम है तो इसको हम लोग एक सर्कल का स्ट्रक्चर दे सकते हैं। ऐसे भी ये इमेज अभी सर्कल का है तो आपको ऐसा कुछ वैसा चेंज दिखेगा नहीं, बट इन केस अगर आपको करना है तो मैंने ऑलरेडी यहाँ करके रखा है। उसके बाद हम लोग मेन्यू आइटम को टारगेट करेंगे, इन सब का विड्थ 100% दे देंगे और पैडिंग दे देंगे zero pixel from top and bottom, लेकिन लेफ्ट एंड राइट रहेगा 10 पिक्सल्स का। और इन सबको क्या करना है कि एक ही लाइन में दिखाना है, तो हमको क्या करना पड़ेगा, डिस्प्ले फ्लेक्स ऐड करना पड़ेगा। और आइकॉन और जो टेक्स्ट है इसके बीच में हम लोग को गैपिंग चाहिए, तो गैप दे देंगे 25 पिक्सल्स का। और इन दोनों को क्या करना है कि एकदम अलाइन, एकदम एकदम सेंटर में करना है, तो अलाइनमेंट का जो है ये अलाइन आइटम्स इसको सेंटर में डाल देंगे, कुछ इस तरह सा दिखेगा। फॉन्ट साइज हम लोग सेट कर देंगे और फिर कर्सर दे देंगे पॉइंटर, और फिर बॉर्डर रेडियस दे देंगे 5 पिक्सल्स का। सेव करते हैं। अब जो आइकॉन है इसका फॉन्ट साइज हम लोग 30 पिक्सल्स कर देंगे, सेव करते हैं, कुछ इस तरह से दिखेगा। आप अगर देखोगे ये जो मेन्यू आइटम जो सर्च वाला है उसमें हम लोगों ने एक स्पेसिफिक एक क्लास दिया था, ये था मेन्यू सर्च। अब हम लोग क्या करेंगे, जो सर्च है उसको हम लोग टारगेट करेंगे इस तरह से, इसको फिर पोजीशन रिलेटिव देंगे और पैडिंग देंगे टॉप, एक बैकग्राउंड कलर और बॉर्डर रेडियस, और फिर ये डार्क इसका कलर कुछ इस तरह से। और जो इनपुट है इसको हम लोग एब्सोल्युटली पोजीशन करेंगे, हाइट इसका पूरा 100% देंगे और विड्थ जो है ये विड्थ अभी हम लोग ये कैल्क फंक्शन से डिफाइन करेंगे। ये कुछ ऐसा होगा कि एक तो इसको पूरा 100% लेना है, लेकिन 100% से हमको 50 पिक्सल्स इसको सब्सट्रैक्ट करना है। ये 50 पिक्सल्स कहाँ से आया? तो हो ये रहा है कि जो फॉन्ट है, फॉन्ट 30 पिक्सल्स का है और गैपिंग लेफ्ट एंड राइट हम लोगों ने दिया था 10 पिक्सल्स का, कहीं तो दिया था ये वाला। तो दोनों साइड से 10, 10 और 30, तो 50 हो गया। तो हम यहाँ विड्थ दे रहे हैं कि 50 पिक्सल्स कम ले।
और इसको हम लोग एकदम राइट में ले जाएंगे, इस तरह से दिखेगा। अब इसका आउटलाइन और बॉर्डर दोनों ही हटा देंगे। और अगर आप देखोगे कि ये जो ये जो प्लेस होल्डर का जो टेक्स्ट है, ये अंदर हम लोग कुछ भी लिख रहे हैं, ये लेकिन पॉपिंस नहीं है। ये इसलिए नहीं है क्योंकि अगर आप अगर आप सिर्फ बॉडी में लिखते हो ये फॉन्ट फैमिली, तो क्या होता है कि इनपुट और फिर बटन्स में ये डायरेक्टली नहीं लेता। उसके लिए अगर आप ये डायरेक्ट एस्टरिस्क पे लिखोगे तो ये सब में टारगेट हो जाता है, लेकिन बॉडी के अंदर लिखोगे तो वो टारगेट नहीं होता। तो इसलिए आपको स्पेसिफिकली इनपुट के अंदर लिखना पड़ता है कि फॉन्ट फैमिली हमें पॉपिंस का चाहिए। अभी आप देखोगे तो ये फॉन्ट फैमिली अभी पॉपिंस का है। इसका बैकग्राउंड हमें ट्रांसपेरेंट करना है और पैडिंग इनलाइन देना है ताकि ये लेफ्ट से थोड़ा शिफ्ट हो जाए और राइट से भी थोड़ा शिफ्ट हो। तो ये 15 पिक्सल्स का हो गया। अभी जो हमारा मेन्यू है, ये पूरा जो मेन्यू है जिसमें हमारा सारा जो मेन्यू आइटम है, सारा जिसमें हम लोग ऐड करके रखे हैं, इसको टारगेट करेंगे। और इसका सबसे पहले करेंगे क्या, इसको एक हाइट देंगे 100 पिक्सल से 110 पिक्सल्स हम लोग क्या करेंगे कि थोड़ा कम कर देंगे ताकि पूरा हाइट ना ले। ये थोड़ा अप्रॉक्सीमेट वैल्यू है क्योंकि ये इसलिए पूरा 100% हम लोगों ने ऐड नहीं किया क्योंकि ये जो ऊपर का सेक्शन है इसका इसका मैं ज़्यादा उतना डिटेल में नहीं मतलब ढूंढना चाहता था कितना है कितना नहीं है, तो मैंने अप्रॉक्सीमेटली 110 पिक्सल्स का डाल दिया जो एकदम अच्छे से फिट हो रहा था। उसके बाद आपको डालना है डिस्प्ले फ्लेक्स और फ्लेक्स डायरेक्शन कॉलम, क्योंकि एक के नीचे एक स्टैकअप ही चाहिए, अभी जैसा है वैसा ही चाहिए हमको। और गैप चाहिए बस 5 पिक्सल्स का। सेव करता है। इसका वाई का जितना भी ओवरफ्लो रहेगा, मान लीजिए कि ऐसा है कि आपके पास साइड बार में बहुत सारे आइटम्स हैं, तो उसके बाद क्या होगा कि स्क्रॉल बार अपीयर हो जाएगा जो हमें चाहिए। लेकिन एक्स में अगर कुछ हो तो वो हमें हाइड कर देना है। एक्स एक्सिस में नहीं चाहिए, लेकिन वाई एक्सिस में अगर हो तो ठीक है, वो हमें दिखा दे। उसके बाद जो स्पैन है, ये जो टेक्स्ट जो लिखा हुआ है, डैशबोर्ड मैसेज, ये सब, तो ये इसको टारगेट करते हुए हम लोग लिखेंगे कि वाइट स्पेस जो है वो नो रैप रहे ताकि ये न्यू लाइन में ना जाए, एक ही लाइन में आए। अभी हम लोग टारगेट करेंगे वो एम्प्टी ऑटो वाला क्लास, इसमें हम लोग देंगे मार्जिन टॉप ऑटो। अब सेव करते ही अब देखोगे ये जो dark mode वाला है जिसमें हम लोगों ने ऐड करा था एम्प्टी ऑटो का, ये नीचे आ चुका है।
अभी क्या करना है कि अगर मेन्यू आइटम कोई सा भी एक्टिव हो या जो टॉगल वाला ना हो, मतलब ये डार्क वाला ना हो, डार्क वाले को छोड़ के हम लोग हम लोग कोई सा भी मेन्यू आइटम में अगर हम लोग हवर करते हैं तो जो बैकग्राउंड है उसका ये हो जाना चाहिए और कलर ब्लैक हो जाना चाहिए। ठीक है, अगर हम लोग इधर ये टॉगल वाला नहीं लगाते तो आप देखोगे इसमें भी आएगा हवर, जो अच्छा नहीं दिखता है। तो इसीलिए जो टॉगल वाला है उसको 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 हम लोग इग्नोर करेंगे और उसको छोड़ के बाकी जितने भी ये जो मेन्यू आइटम है सब में हम लोग जब हवर करेंगे ये होना चाहिए। और ये जो एक्टिव का क्लास है आप ऐड कर सकते हो इधर HTML में। अगर मान लीजिए कि अभी आप डैशबोर्ड पे हो तो आप इधर एक्टिव का क्लास इधर लगा सकते हो, तो डैशबोर्ड वाला ऐसा कुछ दिखेगा। ठीक है, इसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा टॉगल वाला है, जो डे एंड नाइट वाला चेंज कर रहे हैं, इसको टारगेट करेंगे, इसमें पैडिंग रिमूव कर देंगे और जो स्विच है उसको टारगेट उसको टारगेट करते हुए हम लोग देंगे मिन विथ फिफ्टी पिक्सल्स का, हाइट देंगे थर्टी पिक्सल्स और एक बॉर्डर देंगे। सेव करते हैं, कुछ इस तरह से दिखेगा। इसका हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा बॉर्डर रेडियस दे देंगे और डिस्प्ले फ्लेक्स, फिर इसको अलाइन आइटम्स जो है उसको सेंटर्स कर देंगे, तो आइटम अभी सेंटर्स एकदम सेंटर पे दिखेगा। और पैडिंग दे देंगे फाइव पिक्सल्स का और जो पोजीशन है इसको रिलेटिव कर देंगे। सेव करते हैं। और जो मोड है इसके अंदर, इसका फॉन्ट साइज ट्वेंटी पिक्सल्स कर देंगे, इसको एक हाइट और विड्थ देंगे और बॉर्डर रेडियस फिफ्टी परसेंट देंगे। इसको display grid place content centre, ताकि जो आइकॉन है वो एकदम मोड के सेंटर में आ जाए। और एक ट्रांजिशन दे देंगे ज़ीरो पॉइंट फाइव सेकेंड्स ईज का। अभी अगर मैं इसमें अगर एक बॉर्डर लगाता हूँ तो ये कुछ इस तरह से दिखेगा। अब मैंने ये इसलिए बनाया है, आप देखोगे इधर कि ये जो मून है इसको क्लिक करते ही क्या हो रहा है, ये सर्कल हो जाता है। मतलब ये ऐसे सिग्निफाई कर रहा है कि ये सन है और ये क्लिक करने से अब ये मून हो गया, कुछ इस तरह से। तो ये सिग्निफाई करने के लिए मैंने क्या करा, जो डिव है मोड, इसको मैंने सर्कुलर फॉर्म में इसको डिज़ाइन कर दिया, हाइट और विड्थ सेम देके और फिर बॉर्डर रेडियस फिफ्टी परसेंट देके। अब होगा क्या कि जब हम लोग क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के साथ साथ मैं ये करूँगा कि जो आइकॉन का कलर है और जो मोड का बैकग्राउंड है दोनों को ही मैं वाइट कर दूंगा। इससे क्या होगा कि आइकॉन हमें दिखेगा नहीं और लगेगा कि पूरा जो है वो एक, एक सिंगल एक एलिमेंट है। मैं ये बॉर्डर का ये रिमूव कर देता हूँ। उसके बाद अभी जो ये जो लाइट वाला रहेगा, क्लिक करने के बाद जो लाइट वाला क्लास ऐड होगा उसमें जो मोड रहेगा उसको क्या करना है, हमें शिफ्ट करना है, ट्रांसलेट एक्स करना है। कितने इसको हमें कितना वो करना है, नाइन्टी परसेंट करना है। तो ये शिफ्ट हो जाएगा अपने पोजीशन से नाइन्टी परसेंट शिफ्ट हो जाएगा। अभी तो क्लिक करने से काम नहीं कर रहा क्योंकि हमने javascript ऐड नहीं करा। तो इसमें आप ऐसे अगर मैं जाता हूँ इधर तो यहाँ भी जैसा डार्क है तो यहाँ डार्क की जगह मैं अगर लाइट लिख देता हूँ, अब देखोगे ये ऑटोमेटिक ट्रांजिशन के साथ ऐसे मूव होता है। यहाँ मैं बैकग्राउंड इसका वाइट कर दूंगा और जो कलर है इसको वाइट कर दूंगा, तो कुछ इस तरह से दिखेगा। और इसका एक बॉर्डर कलर हम लोग दे देंगे वाइट का, और बैकग्राउंड कलर ये दे देंगे। सेव करता है कुछ इस तरह से दिखेगा। और यहाँ टेक्स्ट भी चेंज हो जाएगा। तो इसके लिए हमें javascript ऐड करना पड़ेगा। तो अभी क्या करते हैं, स्क्रिप्ट में चलते हैं, कुछ कुछ चीज़ें यहाँ ऐड कर देते हैं। सबसे पहले तो हमें क्या करना पड़ेगा, जो हमारा बॉडी है उसको टारगेट करना पड़ेगा और क्वेरी सिलेक्टर से जो हमारा बॉडी का एलिमेंट है उसको ला के हम इस वेरिएबल में स्टोर करवा देंगे। फिर जो टॉगल वाला है उसको क्या करेंगे कि वो तो बॉडी के अंदर है, तो बॉडी में से हम लोग ढूंढ के क्या करेंगे, क्वेरी सिलेक्टर लगा के उसको इस वेरिएबल में डाल देंगे। सेम जो मोड है उसको भी टॉगल से ढूंढ के ला के इस वेरिएबल में स्टोर कर देंगे। अब ये मोड जो है, ये मोड वो मोड नहीं है, ये वाला मोड नहीं है, ये मोड बेसिकली है जो ये टेक्स्ट है, डार्क मोड रहेगा कि लाइट मोड रहेगा, तो इसलिए मैंने इधर स्पैन लिखा हुआ। और इनिशियली क्या होगा कि ये टॉगल इनिशियली ये नहीं रहेगा, तो मैं इनिशियली इसको फॉल्स रख रहा हूँ, इस मोड टॉगल। और यहाँ और एक वेरिएबल आएगा कि इस साइड बार टॉगल, तो ये इसलिए है, ये जो इनिशियली जो हमारा साइड बार है ये बंद रहता है, तो इनिशियली ये बंद है, तो इसलिए हम लोग ये ट्रू करके रखे हुए हैं। उसके बाद ये साइड बार का भी क्या है कि इसका भी एक स्विच टॉगल है, इसको हम लोग क्या करेंगे कि इस जो इसका जो स्विच रहेगा इसको हम लोग क्या करेंगे कि ये इस वेरिएबल में स्टोर कर देंगे जो डे एंड नाइट वाला है। और जो साइड बार का है उसको हम इस साइड बार में स्टोर कर देंगे। ये बॉडी बॉडी आ गया इधर, एक में साइड बार और एक में साइड बार का टॉगल जो हमने HTML में इधर बना के रखा है।
इसका हमने CSS अभी तक ऐड नहीं करा है, वो हम लोग ऐड करेंगे। तो ये साइड बार का ये हो गया और ये साइड बार भी हमने इधर ऐड कर दिया है। अभी क्या है कि सबसे पहले हमें वो डार्क और लाइट मोड का करना है। तो पहले हम लोग टॉगल को लेंगे, इसके अंदर एक इवेंट लिसनर लगाएंगे। इवेंट लिसनर क्या करता है कि बेसिकली हम लोग अगर कोई क्लिक करते हैं या कुछ भी इवेंट होता है डॉम में तो वो ट्रैक रखता है, और जब भी कुछ एक इवेंट होता है तो अभी हम लोग को किस, अभी हम लोग को कौन से इवेंट पे लिसन करना है, वो है क्लिक। अगर इनकेस जो टॉगल वाला है इसमें अगर हम लोग क्लिक इवेंट जनरेट करते हैं या इसको क्लिक करते हैं तो होना ये चाहिए कि हम लोग एक एरो फंक्शन फायर करेंगे। इसके अंदर क्या होगा, जो स्विच टॉगल है इसमें हम लोग एक क्लास लगा देंगे। तो अगर आप इसमें देखोगे, इंस्पेक्ट करता है, इसमें आप देखोगे जो स्विच वाला है ये क्लिक करते ही तुरंत आप देखोगे ये स्विच वाला क्या हो जाता है, डार्क हो जाता है, लाइट हो जाता है। तो बेसिकली ये जो क्लास है इसका क्लास ही चेंज हो जाता है। तो हम लोग क्या करेंगे, क्लास को टारगेट करेंगे। क्लास में क्या होगा, ये क्लास में हम लोग चेक करेंगे कि इस मोड टॉगल, अगर ये ट्रू है, अगर ये ट्रू होता है तो हमें क्लास लिस्ट में क्या लगाना है, स्विच और डार्क। मतलब अगर ये क्लिक हो गया, अगर ये ट्रू हो गया तो डार्क मोड में जाना है, अगर वो क्लिक नहीं हुआ तो हमें लाइट मोड में रहना है। सेव करते हैं, इधर देखते हैं कॉन्सोल करके कोई एरर वेरर तो नहीं है। हाँ एरर तो नहीं है, तो क्लिक करते हैं, ठीक है। अब ये हम लोग फिर से क्लिक कर रहे हैं, ये चेंज नहीं हो रहा। ये इसलिए चेंज नहीं हो रहा क्योंकि ये जो वेरिएबल है ये अभी क्या हो गया, ये चेक कर रहा है फॉल्स के लिए, तो फॉल्स है तो क्या कर रहा है, ये स्विच लाइट कर दे रहा है। लेकिन अभी क्या हो रहा है कि ये वेरिएबल चेंज नहीं हो रहा, अभी ये फॉल्स ही है, अभी भी फॉल्स ही है। तो अभी हम लोग ये क्लिक करेंगे ना तो ये, ये स्विच लाइट पे रहेगा, ये स्विच डार्क होगा नहीं। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसका जो, इसका जो वेरिएबल है, ये जो वैल्यू है, इसको ट्रू कर देना पड़ेगा। ये होने के बाद हमको ट्रू कर देना पड़ेगा। और क्या करना पड़ेगा, ये जो टेक्स्ट है इसको भी चेंज करना है, डार्क मोड से लाइट मोड में कर देना। तो इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ, तो टेक्स्ट को भी चेंज करना है हमें। और क्या करना है, ये जो बॉडी है, ये बॉडी में अगर आप देखोगे तो बॉडी में हम लोगों ने क्लास लगाया था लाइट, इसका भी क्लास हमें चेंज करना है, इसको लाइट से डार्क में शिफ्ट करना है। तो बॉडी का जो क्लास है इसको भी हम लोग चेक करेंगे कि अगर लाइट मोड, मतलब अगर ये मोड जो टॉगल वाला है, अगर ये फॉल्स है, अगर फॉल्स है तो लाइट में रहेगा, मतलब इसको हमने क्लिक नहीं करा तो नॉर्मली लाइट में है तो लाइट में रहेगा। अगर क्लिक कर दिया तब ये डार्क में चेंज हो जाएगा। सेव करते हैं, अभी तो लाइट में है, क्लिक कर दिया, डार्क हो गया। और फिर ये जो टेक्स्ट है इसको भी चेंज कर देते हैं। टेक्स्ट का क्या है, टेक्स्ट में भी हम लोग चेक करेंगे, टेक्स्ट का एक इनर HTML हम लोग लगाएंगे। तो इसमें क्या होगा कि हम लोग चेक करेंगे फिर से, अगर ये ट्रू है तो डार्क मोड रहेगा, अगर ट्रू नहीं है तो लाइट मोड रहेगा। सेव करते हैं, रिफ्रेश करते हैं, तो डार्क मोड क्लिक कर दिया, लाइट मोड। अब ये रिवर्ट नहीं हो रहा, इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि हमने चेंज नहीं किया ये वेरिएबल। तो हम लोग क्या करेंगे, जो इस टॉगल मोड है इसको चेंज करके क्या कर देंगे, जो इसके इनिशियल वैल्यू है उसका उल्टा हमें कर देना है। तो अभी अगर ये फॉल्स है तो इसका उल्टा हो जाएगा ट्रू, और जब ये ट्रू रहेगा तो उसका उल्टा हो जाएगा फॉल्स। तो एक सिंपल सा एक्सक्लेमेशन लगा के सेव कर देंगे। तो अभी आप देखोगे कि क्लिक करते ही चेंज हो रहा है। तो इस तो हम देख सकते हैं कि बॉडी भी चेंज हो रहा है हमारा, इसमें लाइट आ जा रहा है, फिर डार्क, लाइट, डार्क, ठीक है। अच्छा, इसमें एक कन्फ्यूजन ये हो सकता है कि यहाँ हम है लाइट मोड में लेकिन दिखा ये डार्क मोड रहा है। ये दिखा मैं इसलिए डार्क मोड रहा हूँ ताकि लोगों को समझ में आए कि क्लिक करने से हम लोग डार्क मोड में शिफ्ट हो सकते हैं। अभी हम लोग लाइट मोड में हैं, अभी डार्क मोड में नहीं है। क्लिक करने से ही हम लोग डार्क मोड में जाएंगे, और वो ऑब्वियस भी है, वो डिज़ाइन देख के भी समझ में ही आता है कि अभी भी हम लोग लाइट मोड में ही हैं। तो ये शायद थोड़ा कंफ्यूजिंग हो सकता है। तो हमारा ये हो गया। उसके बाद CSS में क्या करना है हमें, जो साइड बार टॉगल है इसके ऊपर काम करना है अभी। तो साइड बार टॉगल को सबसे पहले पोजीशन एब्सोल्यूट कर देते हैं, हाइट विड्थ डाल देंगे। फिर जो आइकॉन है इसको सेंटर में लाना है, तो एक ही एलिमेंट है तो हम लोग डिस्प्ले ग्रिड और प्लेस कंटेंट सेंटर मार के इसको सेंटर ला सकते हैं। जो बैकग्राउंड कलर है वो ये जो लोगो में है, मैंने वही सा कलर यहाँ से पिक कर लिया है और इधर पेस्ट कर दिया, और कलर वाइट रखेंगे और बॉर्डर रेडियस फिफ्टी परसेंट। अब इसको पोजीशन एब्सोल्यूट करना है और ये हमने जो डाल के रखा है ऑलरेडी राइट कर देंगे इसका माइनस फिफ्टीन और टॉप से फिफ्टी परसेंट सेव करते हैं। ये थोड़ा ज़्यादा ही नीचे आ गया, इसको हमको ट्रांसफॉर्म ट्रांसलेट करना है अलॉन्ग द वाई एक्सिस, तो माइनस फिफ्टी परसेंट सेव करते हैं इस तरह से। जो आइकॉन है इसको भी थोड़ा बड़ा कर देते हैं और इस और इसका जो कर्सर है इसको पॉइंटर कर देते हैं।
ठीक है। और इनिशियली हमारा ये साइड बार क्लोज रहेगा, तो साइड बार जब क्लोज रहेगा इसका विड्थ हो जाएगा 75 पिक्सल्स, कुछ इस तरह से। और साइड बार जब क्लोज रहेगा इसके अंदर जो हेडिंग है, ये जो टेक्स्ट है, ये हेडिंग के अंदर जो हेडिंग टाइटल है इसको हम गायब कर देंगे, डिस्प्ले नन। और जब ये बंद रहेगा इसके अंदर जो मेन्यू के अंदर जो स्पैन, डैशबोर्ड वगैरह जो भी रहता है हमारा, मैं इसको कमेंट कर देता हूँ। ये जो डैशबोर्ड, फिर ये, ये जो हमारा जो मैसेज, फिर एनालिटिक्स, ये सब है, इसको हम क्या करेंगे, इसका white space to no wrap वो हमने पहले भी लगा के रखा था, इसको हम लोग डिस्प्ले नन कर देंगे। सेव करते हैं। और ये जो आइकॉन है इसको हम क्या करेंगे कि 180 डिग्री से इसको रोटेट करवा देंगे ताकि समझ में आए। अभी बंद है तो जब ये क्लोज, अभी तो क्लोज है, जब ये जब खुलेगा तो ये घूम जाएगा। और, और एक चीज़, जब हमारा जो बॉडी जब डार्क में रहता है तो बैकग्राउंड कलर ये हो जाना चाहिए और जो कलर है वाइट हो जाना चाहिए। सेव करता है तो ये dark mode, ये लाइट मोड, ठीक है। अभी javascript में ये साइड बार का काम बाकी है, तो ये देख लेते हैं कैसे होता है। तो साइड बार का हमने ये जो साइड बार टॉगल है इसको हमने javascript में ऑलरेडी ऐड करके रखा है। साइड बार टॉगल, इसमें अभी हम लोग एक इवेंट्स लगाएंगे क्लिक का। जो अगर क्लिक होता है तो जो हमारा साइड बार है उसके अंदर हम क्लास लिस्ट में क्या लगाएंगे, तो क्लास लिस्ट में हम लोग क्या लगाएंगे कि अगर साइड बार अगर टॉगल होता है तो इनिशियली तो ये इनिशियली हमारा ट्रू रहेगा। तो जब ये ट्रू रहेगा तब क्या रहेगा, तब सिर्फ साइड बार रहेगा, ठीक है। और जब फॉल्स रहेगा तब ये साइड बार क्लोज हो जाएगा, ठीक है। सेव करता है कुछ इस तरह सा। अभी ये फिर से रिवर्ट नहीं हो रहा क्योंकि हमने वेरिएबल चेंज नहीं करा है। तो ये जो साइड बार टॉगल है, साइड बार टॉगल, इसको क्या करेंगे, जो इसका पुराना वैल्यू है उसका ठीक उल्टा कर देंगे हम लोग। बंद, खुल जाएगा, फिर बंद हो जाएगा।
तो यही था वीडियो। होपफुली आप कुछ नए सीखे होंगे इस वीडियो से, और अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करना अपने फ्रेंड्स ग्रुप ग्रुप में, फिर फ्रेंड सर्कल में, स्कूल के स्कूल के स्टूडेंट्स के साथ, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को सबके साथ शेयर करना। और ये उन्हीं को शेयर करना जिनको web development में इंटरेस्ट है और जो लोग सीखना चाहते हैं। तो आज का वीडियो यही तक है। Source Code आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और अगर कोई डाउट वगैरह है तो आप कमेंट कर सकते हो। अगर आपको कहीं पे लगा है कि ये कोड और अच्छे से लिखा जा सकता है तो आप वो भी कमेंट करके बता सकते हो। तो I am open to any kind of criticism, तो उसमें कोई इशू है नहीं। तो, तो यही तक था। Thanks for watching. तो आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलता है। Bye bye.